जय हिंद मेरे सभी साथियों को स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। मैं हूं सचिन कुमार, आप लोग देख रहे हैं Indian Jugad Network. और भाई यहाँ पे ट्राई ने अपनी मई 2024 की जो सब्सक्राइबर बेस रिपोर्ट है वो यहाँ पे अनाउंस की है, जहाँ पे jio एयरटेल ने कमाल करके दिखाया है, वहीं वोडाफोन आइडिया BSNL ने एक बार फिर से निराश किया है। यहाँ पे काफ़ी बड़ी रिपोर्ट सामने आई है। आज के इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं ट्राई की इसी रिपोर्ट के बारे में कि मई 2024 में कौन सी टेलीकॉम कंपनी ने कितने सब्सक्राइबर को यहाँ पे जोड़ा है और किसने यहाँ पे कितनों को गंवाया है। सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखना, लाइक शेयर कर देना और साथ ही साथ आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ये सभी न्यूज आप लोगों को सबसे पहले मिलती रहे Indian Jugad Network पे। वैसे आप लोग दोस्तों नीचे कमेंट करके बताना कि आप लोग कौन से टेलीकॉम कंपनी का सिम यूज करते हैं, Jio, Airtel, Vodafone Idea, BSNL, जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पे दोस्तों ट्राई हर महीने अपनी जो यहाँ पे सब्सक्राइबर बेस रिपोर्ट है वो अनाउंस करता है और वहाँ पे हमें पता चलता है कि किस महीने में कौन सी टेलीकॉम कंपनी ने कितने सब्सक्राइबर को जोड़ा है और किस कंपनी ने कितनों को यहाँ पे गवा दिया है। तो यहाँ पे मई 2024 की रिपोर्ट सामने आई है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं हम jio के बारे में कि मई 2024 में jio ने कितने सब्सक्राइबर को ऐड किया है। तो यहाँ पे मई 2024 में jio ने लगभग 2.2 मिलियन सब्सक्राइबर को अपने साथ जोड़ा है। जी हाँ, लगभग 22 लाख से ज़्यादा नए सब्सक्राइबर को ऐड किया है। टोटल सब्सक्राइबर के बारे में बात करें तो jio के पास 474 मिलियन से ज़्यादा यहाँ पे सब्सक्राइबर है मई 2024 तक। इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करें भारत की number two telecom company Airtel के बारे में, तो एयरटेल ने यहाँ पे मई 2024 के अंदर 1.2 मिलियन सब्सक्राइबर को यहाँ पे ऐड किया है और टोटल सब्सक्राइबर के बारे में बात करें तो एयरटेल के पास है तीन सौ सत्तासी मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर। जी हाँ, यहाँ पे एयरटेल दूसरे नंबर पे है सब्सक्राइबर के मामले में और एयरटेल ने लगभग 1.25 मिलियन सब्सक्राइबर ऐड किए हैं मई 2024 में। वोडाफोन आइडिया की बात करें तो वोडाफोन आइडिया का भाई बुरा हाल है। यहाँ पे वोडाफोन आइडिया ने दोस्तों मई 2024 में काफ़ी सारे सब्सक्राइबर को यहाँ पे गवा दिया है। लगभग यहाँ पे नौ लाख चौबीस हज़ार सात सौ सत्तानवे यूजर्स यहाँ पे वोडाफोन आइडिया को मई 2024 में छोड़ के चले गए हैं। तो वोडाफोन आइडिया की रिपोर्ट काफ़ी ख़राब है। इसके बाद यहाँ पे हम बात करें BSNL के बारे में, जिसकी इस समय फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा चर्चा चल रही है। तो BSNL के भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर BSNL को छोड़ के चले गए हैं। लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा जो सब्सक्राइबर है वो यहाँ पे BSNL को छोड़ के चले गए हैं और काफ़ी ख़राब रिपोर्ट है वोडाफोन आइडिया और BSNL की। jio एयरटेल ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पे दी है, लेकिन मेरा तो यहाँ पे इंतज़ार है अब जुलाई 2024 की रिपोर्ट देखने का, क्योंकि वहाँ पे मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर ऐड करेगी BSNL, क्योंकि jio एयरटेल वहाँ पे बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस देने वाली है। क्योंकि हमारे यहाँ पे तो भाई BSNL के जो यहाँ पे दफ्तर हैं, सिम मिलती है जहाँ पे, वहाँ पे तो भाई लाइन लगी हुई है। आप लोग सिम लेने जाओगे सुबह तो शाम को नंबर आएगा आपका। तो आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी, कौन सी टेलीकॉम कंपनी आपको पसंद है, नीचे आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो आज के वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।